पास्टर जी जो हम दस्वां हिसा मुतलब अपनी कमाई का दस्वां देते हैं देना चाहिए या नहीं? क्या ये नए नियम में कलीसिया के योग है या नहीं? कृपया खोल कर बताई पहना दूसरा कॉरंथी, 27 नहीं, दूसरा कॉरंथी 9 का 6 दे दीजे, 6 और 7, समा करें, दू कोड़ा काटेगा भी और जो बहुत बोता है वे बहुत काटेगा, हर एक जन जैसा मन में ठाने वैसा ही दान करें, ना कुड़कुड के और ना दबाव से, क्योंकि परमेश्वर हर से देने वाले से प्रेम रखता है यह नए नियम में कलीसिया को परमेश्वर का योजना, देने के विशे में, परमेश्वर हमारे पैसे के पीछे नहीं पड़ा, संसार में जो कुछ है वो सब किसका है, परमेश्वर का हमारे पास जो कुछ है यह भी पूरा का पूरा परमेश्वर का, पुराने नियम में दस सब नौजवान, देखिए, प्रभु की सेवा आगे बढ़ती कैसे है, नौजवान लोग, इश्वासी लोग अपनी कमाई का हिसा किस के लिए दे रहे हैं, प्रभु की सेवा के लिए दे रहे हैं, उसी से ही प्रभु का काम आगे बढ़ रहा, अभी ये माइक जो मैंने पहना ये भी मुझे अमेरिका में एक नौजवान बेहन और उसके पती ने खरीद कर दिया मेंगा है उन्होंने बुला आप अलग-अलग जगाओं में सेवा में जाते हो लोगों तक वचन साफ पहुंचना ये हमारी तरफ से आपकी सेवकाई के लिए उन्होंने दिया, उनका कमाई है मेरे पास अपना तो पैसा है नहीं, मैं किसमें लगा हूँ प्रबु की सेवा में अब आम मेरे पास गाड़ी है, यह प्रोजेक्टर है, यह जो कुछ है यह हमारा कुछ नहीं, यह किस ने दिया पैसा पर विश्वासियों ने अपने मेहनत में से कुछ पैसा सेवकाई के लिए अलग किया लेकिन ध्यान रखें, दबाव में नहीं, मुझे आप से पैसे मांगने का कोई नैतिक हक नहीं है मैं बोल सकता हूँ, हाँ जी सेवकाई के लिए टेंपो ट्रेवलर चाहिए आप नौजवान हो, आपको प्रभू ने नौकरी दी है, आप लोग उसके लिए क्या दे दो पैसा, बोल सकता हूँ, नहीं दे, बोल सकता हूँ मिले या ना मिले कम से कम, बोल तो सकता हूँ, लेकिन ध्यान रखे वचन के अनुसार, मुझे ऐसे बोलने का कोई हक नहीं है, जितना मिला उसमें मैंने संतुष्ट रहना हम दुनिया भर सेवा में जा रहे हैं, कितने जगाओं में सेवा हैं, हवाई जाज में सफर करते हैं, गाडी में हम लोग जाते हैं यह सब का खर्चा कैसे हो पा रहा हैं? किसी को भी नहीं बताते हैं, लेकिन परमेश्वर समय पर इंतिजाम करते हैं तो आप जब नौजवान हैं, आप जब कमाई कर रहा हैं, ध्यान रखना, परमेश्य ने आपको जो पैसा दिया, ये पूरा का पूरा आपके लिए नहीं, दुनिया में और बहुत लोग है जिनके पास क्या नहीं, कुछ भी नहीं, तब आपने अपने जीवन में का नुशास दालना, इदर वचन में के लिखा है, दबाव में, दुबारा पढ़िये, साथ, हर एक जन जैसा मन में ठाने, आपने ठानना है, मैंने देना है, नही देना, मुझे इतना पैसा मिला, मैंने देना, नही देना, अगर देना है, तो कितना देना, ये किसने ठानना, आपने अगर कोई आपसे बोलता है दो, नहीं दोगे तो आप पर लानत आएगी, आप बोलना बिल्कुल अच्छी बात मैं एक रुपया नहीं दे रहा है, समझ में आए? अगर कोई आपसे पैसे मांगता है, उसको क्या नहीं करना? पैसे नहीं देना, वो भिकारी है, भिकारी को पैसे नहीं देना चाहिए, दोगे तो उसकी आदत को और दोड़ा क्या मिलेगा? और थोड़ा होनसला मिलेगा, है ना सडक में जो भीक मांगते हैं, इनको बिकारी बनाता कोने हमी? हमने दे दिये पांच, वो अगले के पास भी पांच के लिए जाता है, सो सिध्धान्त क्या है? मैंने फैंसला करना, सो मैंने अपने मुझे मिली वी कमाई का हिस्सा, मैं प प्रभू दूसरे भी यह सचाई पाए, उसके लिए आप फैंसला करते हैं, सो में से दस रुपया देना है, या बीस देना, या सो का सौ देना, ये किसने फैंसला करना? आपने का नधियान रखे, परमेश्र का सुभाव, परमेश्र किसी का करजदार नहीं, आप किसी को भी एक ग्लस पाने भी पिलाते हैं, परमेश्र उसका क्या देता है ? प्रतिफल देता है, लेकिन हम आशिष पाने के कुछ नहीं करते हैं, अभी अधारन, आप लोगो इ। इर प्लेट दो रहे हैं, प्लेट दो रहे हैं, क्या परमेश्र देखता है? ये orange तस रेधिस्र नहीं उसका आशिष है, आप उसकी आशिष को अपने जीवन में देखोगे, लेकिन आशिष पाने के लिए प्लेट धोने नहीं जाना, क्योंकि ऐसे आप धोगे तो प्लेट भी धुल जाएगा, उल्टा आपको कुछ मिलेगा भी, नहीं, मुझे प्रभु आशिष नहीं चाहिए, तुने मेरे जीवन में इतना किया, मैंने अपना हिसा करना, मुझे अभी याद है, एक कहानी हुई हुई घटना है, दक्षिन कुरिया में, पहले जब केमिनिस्ट लोगों का समय था, उदर बहुत सताव होता था, तब कलीसिया थी, अभी भी कलीसिया है, छोटी-छोटी कल है, और प्रभु के दास लोग विश्वासी को सिखाते हैं, प्रभु के लिए देना, हम भी आपको बोल रहे हैं, प्रभु के लिए देना है, लेकिन जबर्दस्ती नहीं, तो उसमें सिखाया, तो एक गरीब किसान है, उसके घर में एक दिन पास्टर, कलीसिया में संडे के दिन ये सिखाने का विशे सिखा कर घर में विजिटिंग के लिए गया जब घर में विजिटिंग के लिए जब गया तो दूर से गाओं है दूर से देखा तो उदर खेत में हल चला रहा है भाई तो वो सोचा भी ठीक है, हराम से जाएंगे, जाते लेकिन ध्यान से देखा तो कुछ अलग सी बात दिख रही है, हल चला रहा है, अजीब द्रिश्य क्या है, आगे बैल तो है, जुवा भी है, पीछे भाई भी खड़ा है, लेकिन दो बैल के जगा में एक ही बैल है, दूसरे बैल की जगा एक उसकी का लड़का उसको उठा कर चल रहा, तो प्रभु का दास उस घर में गया और उससे बोला, भी यह दो बैल थे ना, वो क्या हो गया, तो मालू हो किसान क्या बोला, दो थे बेटे ने इस संडे प्रचार सुन कर आने के बाद क्या बोला, पापा एक बैल बेच कर सेवा के लिए दे देंगे, और उस बैल का काम मैं करूँगा, आपको मालू है यह बाइबल प्रिंट होने में कितना पैसा लगता है, दुनिया बर सेवा इतना बढ़ कैसे रहा है, बहुत से विश्वासी अपनी कमाई का हिस्सा सेवा के लिए अलग करते ह तो मेरे पास जरुरत से जादा, मेरे लिए इतना काफी है, जब कितनों के पास कुछ भी नहीं है, वो हिस्सा वो देते जिसके कारण क्या बढ़ रहा है, सेवा बढ़ रही, सो आपने सेवा के लिए देना नहीं देना, परमेश्वर जवर्दस्ति किसी से, किसी से नहीं मा इतना मुझे मालूम है, अमेरिका में एक नौजवान, लड़का है, उनके चर्च में चंदा का वो आरादना के बीच में चंदा लेते हैं, बड़ा प्लेट है, और उस संडे पास्टर ने उसको बोला बेटा, इस बहर तू प्लेट लेकर सबसे चंदा लेकर आजा, वो गाना गा रहे हैं, ये एक एक पास गया, प्लेट में उनोंने पैसे डाले, और वो सबसे लेकर आकर स्टेज के सामने नीचे रख दिये, सब लोग देख रहे हैं, स्टेज में उपर रखना था, उसने नीचे रखा, और मालूम क्या किया, अपने पॉकेट के जो कपड़े हैं, इ के सामने प्रभू से क्या बोल्हे हैं प्रभू, मेरे पास प्राइक कुछ नही और खुद उस प्लेट में खड़ा हो गया, परद प्लेट हैं, को गिरख खड़ा हो गया, ओ writing क्या बोलते हुए, प्रभू में अपने आपको दे रहाह, उसके रही क्या था देने क्या नी था पैसे नहीं है, खुद प्लेट में कड़ा हो गया, और वो लड़का को परमेश्व नहीं कितने सामट से इस्तमाल किया, मैं क्यों बोल रहा हूं, आज एक जमाना है जिदर बहुत से प्रचारक लोगों से भीक, मांग मांग कर, प्रभू तुमें आशिश देगा, बोल बोल कर ले रहे हैं, यह प्रभू के दास नहीं है, आप इनके चक्कर में नहीं फसना, यह ये येश्व का नाम लेते हैं अपनी कमाई करने के लिए, जबकि पैसा परमेश्व ने आपको दिया, परमेश्व देखता है कि आप इस पैसे का इस्तेमाल कैसे करते हैं, समझ में आ रहा परमेश्व आपको नौकरी भी कौन दे रहा परमेश्व तंखा भी किसने तै की, परमेश्व ने की, परमेश्व आपकी बफधारी देखता है, आप नहीं दोगे तो भी क्या प्रभू का सेवा चलेगा, नहीं चलेगा, चलेगा, यह एल्लिया को रोटी खिलाने के लिए किसको इस्तमाल किया कवे को प्रभु की सेवा चलेगी लेकिन एक विश्वासी क्यों देता मैं सिर्फ आपको एक तस्वीर दिखा रहा हूं सम्झाने के लिए I always thought love was shaped like a art but is but it's actually like a आगे बोलिए English जाने ओले I always thought love was shaped like a heart but it's actually like a समझ में आया दुनिया प्यार को कैसे दिखाती है एक दिल उसके बीच में से क्या जा रहा है तीर प्यार क्या है यह बाकी सारा ढोंग तमाशा परमेशन ने प्यार को कैसे दिखाया करूस पर दिखाया उसने प्यार किया इसलिए ना हम इधर बैठे हैं सच है उस प्यार को समझने के बाद आप अगर उस प्यार को प्रभू को प्यार करते हैं हम जो पैसा देते वो तो कुछ भी उसके बदले, हमारा पैसा तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो अगर आपने देना हो, आपने फैंसला करना, क्योंकि प्रबु जबरदस्ति किसी से नहीं लेता, और आप आपका जीवन ठीक नहीं है, और आप पैसा दोगे, वो आपके लिए शाप बन जाए, वोई पैसा, परमेश्वर को आपका पैसा नहीं चाहिए, परमेश्वर को क्या चाहिए, जिसके द्वरा वो अपनी इच्छा को पूरी कर सके, तो, प्रबु को देना है, कितना देना है, वो आपने तय करना, और ताकि हम क्यों देते हैं उस प्यार की गहराई को समझते वे, प्रबु तुने प्यार के, और जब आप देते हैं, प्रार्थना करना, प्रभु ज्यान और समझ दे, आपके कलीसिया में आपका प्रभु का दास पास्टर मेहनत करता, आपने देना किसको है, जो आपकी प्राण के पीछे क्या कर रहा है, मेहनत करता है, आपका पास्टर नौकरी कर सकता, लेकिन नौकरी छोड़कर वापके पीछे मेहनत करता, ले आपका पास्टर आपसे पैसे मांगता है, तो नहीं देना है, लेकिन फर्ज बनता है हम किसको दे, अगर वो नहीं मांगता तो वो उसका हाकदार है, समझ में नहीं मांगता है, वो अपनी सेवा में लगा है, तो आपके पैसे का वो क्या है, हाकदार है, इस बात को आपने झाल झाल